नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Aapka astro mitra पर। और आज हम बात करने वाले हैं ऐसे पांच संकेतों के बारे में जिनमें से एक या दो चिन्ह भी आपके हाथों पर है तो आप या तो धनवान हैं, नहीं तो आप भविष्य में काफ़ी धनवान होने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दें। तो आइए जानते हैं पांच ऐसे चिन्हों के बारे में जिनके रहने पे या तो हम बचपन से धनवान घर में जन्म लेते हैं, नहीं तो हम अपने दम पर काफ़ी धनवान हो जाते हैं। इनमें से पहला चिन्ह है धन त्रिकोण यानी money Triangle का। यह त्रिकोण तीन रेखाओं से मिलकर बन रहता है, जैसा कि इस चित्र में आप देख पा रहे होंगे। यह हमारे भाग्य रेखा, मस्तिष्क रेखा और बुध रेखा के मिलने से त्रिकोण यानी त्रिभुज के आकार का बनता हुआ दिखाई पड़ता है। अगर यह धन त्रिभुज आपके हाथ पर भी हो तो आपके धनवान बनने का बहुत अच्छा संकेत है। दूसरा चिन्ह है मछली का। तो दोस्तों, अगर आपके भाग्य रेखा पे कोई मछली की आकृति बनती हुई दिखाई पड़े तो यह एक उत्तम संकेत है। तीसरा चिन्ह है अंगूठे पर यव यानी जौ की आकृति का बनना। दोस्तों, जब हमारे अंगूठे के दोनों पर्व के बीच एक जौ यानी यव की आकृति बनती हुई दिखाई पड़े जो आंखों की तरह हो और स्पष्ट हो, कहीं से टूटी फूटी या खुली ना हो, यह धनवान बनने का प्रबल चिन्ह होता है। ऐसा व्यक्ति बहुत ही ज्ञानी और भाग्यशाली होता है। अपने ज्ञान से अपने जीवन में बहुत अच्छा धन अर्जित करता है। चौथा चिन्ह है मंगल के स्थान पर त्रिभुज या स्क्वायर का बनना। मंगल के दो क्षेत्र होते हैं, हाथों पर माने जाते हैं, और अगर आपके इन दोनों क्षेत्र में से किसी एक भी क्षेत्र पर ट्रायंगल या स्क्वायर दिखाई पड़े तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही धनवान होता है। इनके पास बहुत सारी भूमि, भवन और वाहन के मालिक होते हैं और भूमि से काफ़ी अच्छा पैसा कमाते हैं। ऐसे लोग ज़मीन अथवा वाहन का बिजनेस बहुत बड़े पैमाने पर करते हैं, जिनसे इनको काफ़ी अच्छा धन लाभ होता है। पांचवा चिन्ह होता है शुक्र के क्षेत्र में कमल का फूल का होना। तो दोस्तों, हथेली में जीवन रेखा के अंदर और अंगूठे के नीचे का भाग शुक्र का स्थान माना जाता है और इस स्थान पर अगर आपको कमल का फूल का चिन्ह दिखाई पड़े तो यह बहुत ही सौभाग्यशाली चिन्ह माना जाता है। दोस्तों, शुक्र का धन और ऐश्वर्य का देवता माना जाता है और कमल के फूल को माँ लक्ष्मी का आसन माना जाता है। शुक्र के क्षेत्र में कमल के फूल का होना व्यक्ति को एक बहुत ही ऐश्वर्य और सुख सुविधापूर्ण जीवन देता है। ऐसा व्यक्ति काफ़ी धनवान होता है। तो दोस्तों, हमने धनवान बनने के पांच चिन्हों के बारे में बात की। आगे के वीडियो में मैं सभी चिन्हों पर एक एक अलग से वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा, जिसमें विस्तारपूर्वक सभी चिन्हों के बारे में चर्चा होगी। तो आशा करता हूं आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।